Hello students, GOC, General Organic Chemistry, Reaction Mechanism, Basic Concepts in Organic Chemistry, इस टॉपिक में हमें बहुत सारे कंसेप्चुअल पॉइंट्स सीखने पड़ते हैं और जैसे जैसे हम टॉपिक में आगे बढ़ते हैं बहुत डिफ़िकल्ट कंसेप्ट सामने आते हैं और यदि हम डायरेक्ट उन कंसेप्ट्स पे आते हैं तो हमें टॉपिक डिफ़िकल्ट लगता है। तो इस वीडियो में हम उन BASIC CONCEPTS के बारे में बात करने वाले हैं जो पूरे जीओसी को कंट्रोल करता है। मतलब यदि ये बेसिक पॉइंट्स हमें समझ में आ जाते हैं तो पूरा जीओसी बिल्कुल ईजी हो जाता है, किसी भी मैकेनिज्म को, किसी भी कंसेप्चुअल पॉइंट को आगे बहुत आसानी से समझ सकते हैं। तो ये वीडियो सबसे इंपॉर्टेंट है, इसलिए जीओसी की स्टार्टिंग में ही पढ़ा जाता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले स्टार्ट करें हम चार्ज के बारे में। अब चार्ज दो टाइप का होता है, पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज। इस बारे में मुझे बात नहीं करनी, ये बेसिक सा इन्फॉर्मेशन हमें बचपन से मालूम है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमें ये ध्यान रखना पड़ता है कि चार्ज दो टाइप का है, पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज। लेकिन जब भी हम पूरे सिलेबस में किसी भी एटम या किसी भी स्पीसीज के ऊपर पॉजिटिव चार्ज देखेंगे तो हमारे मन में, हमारे दिमाग में क्या आएगा? हमारे दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि जो लिखा हुआ स्पीसीज है दैट इज़ इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। और यदि किसी एटम या स्पीसीज पे, स्ट्रक्चर पे नेगेटिव चार्ज है तो हमारे दिमाग में आना चाहिए कि that structure is actually electron rich. ये हमें कहीं लिखना नहीं पड़ेगा, ये हमारे थॉट्स हैं जो आगे के कंसेप्ट्स को डेवलप करने में हेल्प करेंगे। तो यदि मुझे पॉजिटिव चार्ज दिखा तो मेरे दिमाग में क्या आएगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो फिर ये मुझे हमेशा याद रखना पड़ेगा कि electron deficient will always accept electrons और electron rich always will donate electrons. तो ये ऑब्जर्वेशन बेस्ड होता है कि जब मैं किसी स्ट्रक्चर को देखूँगा तो उसी पॉइंट पर मुझे ये क्लियर हो जाएगा कि ये मैकेनिज्म के नेक्स्ट स्टेप में क्या करने वाला है। प्लस चार्ज दिखा, दिमाग में आया इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, तो मेरे दिमाग में पहले से आ जाएगा कि ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा। मुझे नेगेटिव चार्ज दिखा, मतलब दिमाग में आया इलेक्ट्रॉन रिच है, इलेक्ट्रॉन रिच होने का मतलब ये कंफर्म है कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। तो हम मैकेनिज्म में वैसे ही फॉलो करेंगे और मैकेनिज्म लिखना ईजी हो जाता है, मैकेनिज्म का डायरेक्शन हमें मालूम चल जाता है। अब जब हम इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे कि डेफिशिएंट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा या रिच डोनेट करेगा, तब हमें प्रोडक्ट में एरो के राइट साइड में क्या लिखना होता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट मैं बोलता हूँ चार्ज स्केल यूज़ करो। वैसे एक्चुअल लॉजिक जो है लिखने का वो भी हम इसके बाद डिस्कस कर लेंगे, लेकिन सबसे आसान होता है ये चार्ज स्केल। चार्ज स्केल में क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर ये है जीरो, जीरो का मतलब मैं बोल रहा हूँ न्यूट्रल है ये। यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है। और ये जो डायरेक्शन देखो क्या लिखा हुआ है, ये डायरेक्शन जो है ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करने का डायरेक्शन है और ये डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन गेन करने का डायरेक्शन है। अब इसको यूज़ कैसे करना, यही सबसे इंपॉर्टेंट बात है। आगे जीओसी में देखना सारे के सारे मैकेनिज्म हम इसी बेसिस पर लिखा करेंगे। जैसे मुझे कभी नेगेटिव चार्ज किसी एटम पर दिखा, मेरे दिमाग में आया कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। अब यदि वो इलेक्ट्रॉन डोनेट किया तो प्रोडक्ट में वो कैसा लिखा जाएगा? तो यदि नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तब वो कहाँ पे पहुंचेगा? जीरो पे, मतलब न्यूट्रल हो जाएगा वो। देखो एक बार ये लग सकता है कि नेगेटिवली चार्ज्ड पहले इलेक्ट्रॉन रिच था, यदि वो इलेक्ट्रॉन डोनेट किया तो वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा, तो नहीं। देखो इसलिए मैंने डबल एरो लगाए हैं, ये दो डिफरेंट प्रोसेस हैं कि नेगेटिव चार्ज यदि इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो सबसे पहले न्यूट्रल बनेगा। हाँ, यदि एक बार और इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तब न्यूट्रल बनने के बाद उस पर तब क्या आएगा? पॉजिटिव चार्ज। तो नेगेटिव से यदि पॉजिटिवली चार्ज बनाना है तो दो बार इलेक्ट्रॉन डोनेट कराना पड़ेगा। Same for positive charge. Positive charge यदि इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो नेगेटिवली चार्ज नहीं हो जाएगा। पॉजिटिव चार्ज यदि इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो सबसे पहले बनेगा न्यूट्रल। हाँ, न्यूट्रल होने के बाद यदि एक बार और इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तब जाकर उस पर कौन सा चार्ज डेवलप होगा? नेगेटिव चार्ज डेवलप होगा। तो इस बात को ध्यान रखना पड़ेगा। तो प्रोडक्ट में हमें क्या लिखना है ये डायरेक्ट पहले से मालूम होता है, हमें कहीं लिखना नहीं पड़ता, हमारे थॉट्स में आ जाता है कि नेगेटिव चार्ज का रिएक्शन लिखोगे तो प्रोडक्ट में मुझे क्या लिखना पड़ेगा? न्यूट्रल। पॉजिटिव चार्ज का रिएक्शन लिखूंगा तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा? न्यूट्रल। अच्छा हाँ, न्यूट्रल का यदि रिएक्शन लिखेंगे तब न्यूट्रल यदि इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो प्रोडक्ट में मुझे पॉजिटिवली चार्ज लिखना पड़ेगा, और यदि न्यूट्रल इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो प्रोडक्ट में मतलब एरो की राइट साइड में मुझे नेगेटिवली चार्ज स्पीसीज को लिखना पड़ेगा। इस तरीके से चार्ज को हम यूज़ करते हैं। क्लियर है? ध्यान रखना पड़ेगा, सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये। इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूरे सिलेबस में कुछ भी नहीं होता। जैसे जैसे हम सिलेबस में आगे बढ़ेंगे जान जाओगे कि सबसे ज़्यादा यूज़ यही होता है। नेक्स्ट आते हैं, यदि चार्ज का एक्चुअल कंसेप्ट समझें कि प्लस चार्ज का मतलब क्या होता है, नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या होता है, तो हमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन समझने पड़ते हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन में दो तरीके का हेडिंग हम स्टडी करते हैं, एक लिखा हुआ है स्टैंडर्ड वैलेंस इलेक्ट्रॉन और एक लिखा है normal valence electron. Standard valence electron ये स्टैंडर्ड वैल्यू है जो कभी चेंज नहीं होता, ये हमें याद रखना पड़ता है। क्या लिखा हुआ है standard valence electron? Number of standard valence electrons of any atom is equal to group number of the atom in the periodic table. अब पीरियोडिक टेबल तो बहुत बड़ा है, क्या हमें सारे एटम के ग्रुप नंबर याद करना पड़ेगा? नहीं, हमें केवल हमारे सिलेबस में पांच एटम हैं, हमें इनका याद होना चाहिए। तो हाइड्रोजन का ग्रुप नंबर क्या है? वन। तो हाइड्रोजन का स्टैंडर्ड वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वन। क्या करेंगे इन number of standard valence electron का भी जान जाएंगे, लेकिन ये याद करना पड़ेगा। कार्बन का होता है फोर, और ध्यान से देखो अब लाइन से है four five six seven. Nitrogen का स्टैंडर्ड वैल्यू है फाइव, जो हमेशा याद रखना। ऑक्सीजन का है सिक्स, हेलोजन का है सेवन। स्टैंडर्ड वैल्यू है, याद रखा जाता है। अब याद करने से फ़ायदा क्या होगा, हमें कैसे यूज़ करना पड़ेगा, तो हमें ज़रा वैलेंस इलेक्ट्रॉन सीखना पड़ेगा पहले। स्टैंडर्ड बात अलग है और ये एक्सपेरिमेंटल बात अलग है, ये अलग अलग स्ट्रक्चर में बदलेगा वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो लिखा हुआ electrons present near the atom in any structure.
are called valence electrons of that atom in that particular structure. ठीक है ना? कहने का मतलब यदि मैं स्ट्रक्चर की बात करूँ तो यहाँ पर देखो यदि एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, बेसिक सा कंसेप्ट बोल रहे हैं, तो एक बॉन्ड में हम दो इलेक्ट्रॉन लिख देते हैं, तो हम डिफरेंट कलर यूज़ कर लेते हैं। चलो हमने ये बना लिया, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन। अब जरा ध्यान से देखें तो नज़दीक वाला और दूर वाला यदि देखेंगे तो हाइड्रोजन के नज़दीक कौन सा है, ये रेड वाला है, ये नज़दीक है। तो जब मैं इस स्ट्रक्चर में हाइड्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन पूछूँगा तो तुम बोलना वन। हाँ, यदि हाइड्रोजन के पास टोटल इलेक्ट्रॉन्स बोलूँगा तो नज़दीक का और दूर का मिला के मैं कितना बोलूँगा, टू। ध्यान से सुन रहे हो, वैलेंस इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन पे है वन, लेकिन टोटल इलेक्ट्रॉन्स हाइड्रोजन पे कितना है, टू। सेम फॉर फ्लोरीन, यदि फ्लोरीन के पास मैं पूछूँगा कि टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितना है तो नज़दीक का और दूर का मिला के कितना हो जाएगा, एट। लेकिन यदि मैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन पूछूँगा तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन केवल नज़दीक वाला बताना, और कितना बोलोगे आप, सेवन। अब मन में आ रहा होगा कि हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट करके करेंगे क्या। तो जब हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट करते हैं तब वैलेंस इलेक्ट्रॉन को हम स्टैंडर्ड वैल्यू से कंपेयर करते हैं, और जब दो वैल्यूज कंपेयर होंगी तब कितने ऑब्जर्वेशन आ सकते हैं, तीन। ऑब्जर्व्ड वैल्यू या तो स्टैंडर्ड वैल्यू के बराबर होगी, या तो ऑब्जर्व्ड वैल्यू स्टैंडर्ड वैल्यू से कम होगी, या तो ऑब्जर्व्ड वैल्यू जो है स्टैंडर्ड वैल्यू से ज़्यादा होगी। तो तीन ऑब्जर्वेशन हमने लिखे। पहला ऑब्जर्वेशन क्या लिखा हुआ है, व्हेन टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स और स्टैंडर्ड वैलेंस इलेक्ट्रॉन ये वैल्यू बराबर है तब एटम ऑलवेज रिमेन्स न्यूट्रल। कि यदि मुझे पता करना है कि कोई एटम न्यूट्रल रहेगा कि चार्ज रहेगा तो मुझे ये तरीका यूज़ करना पड़ेगा। मुझे वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट करने, स्टैंडर्ड के बराबर आया, मतलब हाइड्रोजन पे आया वन, कार्बन पे आया फोर, नाइट्रोजन पे फाइव, ऑक्सीजन पे सिक्स और हेलोजन पे सेवन आया, तो वो एटम न्यूट्रल रहेगा हमेशा। हम रिवर्स भी यूज़ कर सकते हैं स्ट्रक्चर एनालिसिस में कि यदि मुझे किसी स्ट्रक्चर में कोई एटम न्यूट्रल दिख रहा है, इसका मतलब उसके नज़दीक में मुझे कितने इलेक्ट्रॉन लिखने पड़ेंगे, उतने इलेक्ट्रॉन की जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं स्टैंडर्ड वैल्यू के बराबर हो जाएँ। और इसी तरीके से लोन पेयर पता करेंगे हम, सबसे इंपॉर्टेंट बात रहेगी वो। सेकेंड ऑब्जर्वेशन में क्या लिखा हुआ है, when atom contains one less valence electron than standard value, carbon पे रहे थ्री, ठीक है ना, नाइट्रोजन पे रहे फोर, ऑक्सीजन पे फाइव, हेलोजन पे सिक्स रहे, तब एक कम रहे स्टैंडर्ड वैल्यू से, तब then atom must contain one positive charge. तो हमें एटम पे वन पॉजिटिव चार्ज लगाना पड़ेगा। ये मैकेनिज्म लिखने का तरीका। रिवर्स बोल के देखें कि यदि कोई एटम पॉजिटिवली चार्ज मुझे दिख रहा है तो मैं उसकी सराउंडिंग में कितने इलेक्ट्रॉन्स लिखूँगा, उतने इलेक्ट्रॉन जितने लिखने पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन स्टैंडर्ड वैल्यू से एक कम रहे। सेम फॉर नेगेटिव चार्ज, देखो क्या लिखा है, when atom contains one more valence electron than standard value then atom must contain one negative charge. Standard से एक ज़्यादा का मतलब कार्बन पर आए फाइव, नाइट्रोजन पे आए सिक्स, ऑक्सीजन पे आए सेवन और हेलोजन पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने आए एट। तो हमें नेगेटिव चार्ज लगाना पड़ेगा। रिवर्स बोलकर देखते हैं कि यदि किसी एटम पे नेगेटिव चार्ज है तो मुझे कितने इलेक्ट्रॉन्स लिखने पड़ेंगे, उतने जितने लिखने पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन स्टैंडर्ड वैल्यू से एक ज़्यादा रहे।
तो यूज़ करके बताएँगे अभी, रुको। जैसे मैं यहाँ देखूँ, अब यदि मैंने कार्बन ऐसा लिखा और मुझे डाउट है कि इस पर प्लस या माइनस चार्ज आना चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, मैं एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं ऐसा लिख लूँ। अब कार्बन के नज़दीक देखो कितना इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, फोर, इसका मतलब स्टैंडर्ड के बराबर, और यदि स्टैंडर्ड के बराबर है मतलब इस कार्बन पे ना प्लस आएगा ना माइनस आएगा, ये न्यूट्रल रहेगा। तो हमारा डाउट क्लियर कि हम जो स्ट्रक्चर लिख रहे हैं वो सही लिख रहे हैं कि नहीं। जैसे सेकंड वाले स्ट्रक्चर में देखो, अब मुझे डाउट है कि कार्बन का वैलेंसी है फोर, अब यहाँ पे कार्बन के पास दो ही बॉन्ड है तो इस पर शायद प्लस चार्ज या नेगेटिव चार्ज कुछ लगाना चाहिए। तो मैं कैसे चेक करूँगा, मैं सबसे पहले एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन लिख लूँ और दो इलेक्ट्रॉन लिखने के बाद मैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट करूँ। तो कार्बन के नज़दीक कितना दिख रहा है, फोर, इसका मतलब चार्ज बॉन्ड से रिलेटेड नहीं है, चार्ज वैलेंस इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड है। सुन रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ, नंबर ऑफ बॉन्ड देखकर हम कभी भी चार्ज प्रेडिक्ट नहीं करते, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो कार्बन के पास बॉन्ड दो ही हैं, लेकिन ये न्यूट्रल रहेगा, क्यों, क्योंकि वैलेंस इलेक्ट्रॉन स्टैंडर्ड वैल्यू के बराबर है। नेक्स्ट पर देखते हैं, इस वाले कार्बन पर यदि मुझे टोटल इलेक्ट्रॉन्स देखने कितने होंगे, तो प्लस चार्ज का मीनिंग क्या है, थ्योरेटिकल पॉइंट है। प्लस चार्ज का मतलब है कि स्टैंडर्ड वैल्यू से एक इलेक्ट्रॉन कम लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले कितने हैं वो तो लिख ही लूँ, एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, तो मैं केवल नज़दीक वाले लिख रहा हूँ, चाहो तो आप दूर वाले लिख सकते हो। और इलेक्ट्रॉन लिखना है क्या, लोन पे लिख दूँ क्या, तो अभी कितने हो रहे हैं, थ्री, होना कितना चाहिए स्टैंडर्ड से एक कम, फोर में से एक कम करो तो कितना बचेगा, थ्री, मतलब नहीं, बस इतने ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिखने पड़ेंगे। लास्ट वाले में देखें, नेगेटिव चार्ज का मतलब सबसे पहले मैं बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स तो लिख ही दूँ, ये तो सबसे आसान सा काम है। अब और इलेक्ट्रॉन है कि केवल इतने इलेक्ट्रॉन है पता करना है, तो नेगेटिव चार्ज का मीनिंग रिकॉल करो। नेगेटिव चार्ज का मतलब है कि स्टैंडर्ड वैल्यू से एक ज़्यादा लिखो, तो कार्बन का स्टैंडर्ड वैल्यू है फोर, एक ज़्यादा का मतलब फोर प्लस वन फाइव लिखना पड़ेगा, तो अभी तो थ्री हो रहा है बैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो मुझे ऐसा लिखना पड़ेगा ये, ठीक है ना। मैं चाहूँ तो ये इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव पे भी लिख सकता हूँ, ऊपर भी लिख सकता हूँ, ठीक है ना। बस ये ध्यान रखना पड़ेगा कि यदि नेगेटिव चार्ज है तो कार्बन पे टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक ज़्यादा मतलब फाइव आना चाहिए, ठीक है ना। तो अभी हम यूज़ करके बताएँगे। नेक्स्ट कंसेप्ट जो हमें ध्यान रखना है दैट इज ऑक्टेट. ऑक्टेट का मतलब है आउटर मोस्ट सेल। वैसे ऑक्टेट एट इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड टर्म है, लेकिन आउटर मोस्ट सेल में एट से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। हम कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन की यदि बात करें जो हमारे सिलेबस में मेन है, उनके आउटर मोस्ट सेल का कैपेसिटी is maximum eight electrons, ठीक है ना, due to absence of d orbital. तो ऑक्टेट से रिलेटेड हमें सिलेबस में क्या करना पड़ेगा, हमें ऑक्टेट में टोटल इलेक्ट्रॉन्स काउंट करने पड़ते हैं। और टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट कर क्या करेंगे, बात करेंगे। पहले करते कैसे हैं देखो, टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट करना हो तो total electron pairs plus odd electron यदि लिखा हुआ है तो वो ऐड कर देते हैं, हमें मालूम चल जाता है।
अच्छा एक बात, इलेक्ट्रॉन पेयर से टोटल इलेक्ट्रॉन कैसे पता चलेगा? तो मुझे इसको इलेक्ट्रॉन पेयर को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। भाई एक पेयर में दो इलेक्ट्रॉन आएगा ना, तो टोटल इलेक्ट्रॉन देखना तो टू से मल्टीप्लाई करो। तो देखो नेक्स्ट लाइन में मैंने यही किया, भाई इलेक्ट्रॉन पेयर कहाँ पे होता है, या तो बॉन्ड पेयर होगा या तो लोन पेयर रहेगा। तो टोटल पेयर काउंट कर लो, टू से मल्टीप्लाई करो और ऑड इलेक्ट्रॉन यदि एक्स्ट्रा है तो वो ऐड कर दो। अब जब मैं ये वैल्यू निकालूंगा तब दो ऑब्जर्वेशन, दो बातें होंगी, या तो ये वैल्यू टोटल एट आएगा या तो एट से कम आएगा। एट से ज़्यादा अपने सिलेबस में नहीं आ सकता क्योंकि अपने सिलेबस में कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन स्टडी कर रहे हैं। हायर मेंबर में एट से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं जिनमें डी ऑर्बिटल होता है, तो कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन में तो मैक्सिमम एट ही जाएगा, उससे ज़्यादा तो नहीं जा सकता। तो ये वैल्यू या तो एट आएगी या तो एट से कम। यदि ये वैल्यू टोटल एट आई तो हम बोलेंगे ऑक्टेट इज कंप्लीट, और ऑक्टेट का कंप्लीट होने का मतलब एटम इज स्टेबल. और यदि एट से कम आया तो हमें बोलना पड़ेगा कि ऑक्टेट इज इनकम्प्लीट, और यदि ऑक्टेट इनकम्प्लीट है तो मुझे क्या बोलना पड़ेगा, एटम इज अनस्टेबल. और अनस्टेबल रिएक्ट करेगा और रिएक्ट करके अनस्टेबल क्या करेगा, ऑक्टेट कंप्लीट करेगा। मतलब इनकम्प्लीट ऑक्टेट वाला क्या करेगा, surely will accept electrons, accept electrons to complete the octet. और कितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, जितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने से उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए। ठीक, अब आप सोच रहे हो कि हमने चार्ज और ऑक्टेट स्टार्टिंग में क्यों पढ़ा, क्योंकि हमें हमारे सिलेबस में स्टेबिलिटी स्टडी करनी होती है, क्योंकि रिएक्टिविटी स्टेबिलिटी पर डिपेंड करता है। जो अनस्टेबल रहेगा वो रिएक्टिव ज़्यादा रहेगा, जो स्टेबल रहेगा वो कम रिएक्टिव रहेगा। और स्टेबिलिटी देखो क्या लिखा हुआ है, on the basis of both charge and octet. किसी एक से डिसाइड नहीं करते हैं, दोनों का कॉम्बिनेशन डिसाइड करता है कि एटम इज स्टेबल और अनस्टेबल। तो स्टेबल अनस्टेबल कैसे पता करेंगे? स्टेबल होने का एक ही ऑप्शन है कि एटम पे चार्ज ना रहे, मतलब वो न्यूट्रल रहे और ऑक्टेट कंप्लीट रहे, ठीक है ना। अनस्टेबल होने के बहुत सारे कॉम्बिनेशन, कितने, चार्ज रहे लेकिन कंप्लीट ऑक्टेट रहे तो भी unstable, not due to octet, due to charge. यदि मैं केवल ऑक्टेट देखकर डिसाइड करूंगा तो मैं तो स्टेबल बोल दूंगा ना, जबकि वो अनस्टेबल है due to charge. Second variety कि चार्ज ना हो मतलब न्यूट्रल हो लेकिन इनकम्प्लीट ऑक्टेट हो, तो भी मुझे अनस्टेबल बोलना पड़ेगा ड्यू टू इनकम्प्लीट ऑक्टेट। जबकि चार्ज यदि देखूंगा तो चार्ज तो मुझे दिखेगा नहीं क्योंकि वो न्यूट्रल है, तो हो सकता है मुझे लगे कि वो स्टेबल है जबकि वो होगा अनस्टेबल। थर्ड अनस्टेबल होने का वैरायटी है कि चार्ज भी रहे और इनकम्प्लीट भी ऑक्टेट रहे तो वो क्या रहेगा, वो अनस्टेबल रहेगा। तो किसी भी स्ट्रक्चर में इस तरीके से हम अनस्टेबल एटम ढूंढ लेते हैं, क्योंकि जो अनस्टेबल एटम होगा वही रिएक्ट करेगा, वही मैकेनिज्म को स्टार्ट करता है। क्लियर है? अब किस तरीके से देखेंगे हमारे सिलेबस में कितने टाइप के एटम मिलते हैं, तो हम लिखते हैं।
इलेक्ट्रॉन डोमेन। इलेक्ट्रॉन डोमेन मतलब किसी एटम के सराउंडिंग में कितने तरीके से इलेक्ट्रॉन अवेलेबल हो सकते हैं, मैं वो पूरे सिलेबस के स्ट्रक्चर कवर करूँगा। ध्यान से। सबसे पहले ये देखो क्या लिखा हुआ है, carbon with standard valence electron कितना है, फोर। ठीक है, अब यहाँ पर देखो सबसे पहला काम, हर बॉन्ड में दो दो इलेक्ट्रॉन लिखूं, तो मैंने हर बॉन्ड में दो दो इलेक्ट्रॉन लिख लिए। तो ये न्यूट्रल है, कंफर्म न्यूट्रल है। आप सारे स्ट्रक्चर में लिख सकते हो, मैं जितने स्ट्रक्चर पॉसिबल उतने में तो लिख ही दूँ। ये देखो, अब वैलेंस इलेक्ट्रॉन फोर है, मतलब चार्ज नहीं आएगा। ये नज़दीक वाले हो गए। अब दूर वाले यदि देखें तो बॉन्ड पेयर, हर बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे, आप बाकी के सारे स्ट्रक्चर में लिखोगे। अब हमें कितनी बातें देखनी है, सबसे पहली बात कि यहाँ पर चार्ज होगा कि नहीं होगा, तो यहाँ पे चार्ज नहीं होगा। रीज़न मालूम होना चाहिए, इसलिए नहीं कि मुझे दिख नहीं रहा, चार्ज इसलिए नहीं है क्योंकि वैलेंस इलेक्ट्रॉन स्टैंडर्ड वैल्यू के बराबर दिख रहा है। फिर इसके बारे में ऑक्टेट के बारे में बात करें, four bond pair, four into two is equal to eight, इसका मतलब मुझे क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पर, octet is complete, complete octet लिखना पड़ेगा। तो फिर स्टेबल हुआ और अनस्टेबल, तो ये स्टेबल हुआ, ठीक है ना, ये स्टेबल। नेक्स्ट स्ट्रक्चर पे चलते हैं, जरा देखो जरा चार्ज है क्या, नहीं चार्ज तो नहीं दिख रहा। एक बार कंफर्म कर लूँ कि वाकई चार्ज होगा कि नहीं होगा, तो ये अभी स्ट्रक्चर बताया भी था। टोटल बैलेंस इलेक्ट्रॉन स्टैंडर्ड के बराबर है। अच्छा, ऑक्टेट के बारे में देखते हैं, ऑक्टेट कंप्लीट है कि इनकम्प्लीट। तो जरा देखें, बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो मैंने लिख दिया। अब टोटल पेयर कितना है, टोटल पेयर है टू, मतलब फोर ये हो गए और टू ये लिखा हुआ है, मतलब कितना आ रहा है सिक्स। इसका मतलब यहाँ पे मुझे क्या लिखना पड़ेगा, इनकम्प्लीट ऑक्टेट लिखना पड़ेगा। तो मुझे बताओ स्टेबल और अनस्टेबल, तो ये कहलाएगा अनस्टेबल। अब यदि ये अनस्टेबल है तो जरा सोच कर देखो ये रिएक्ट करेगा। तो यदि मुझे बेसिक्स क्लियर हैं, बेसिक्स आते हैं, तो मुझे मालूम है ये कैसे रिएक्ट करेगा। अनस्टेबल है ड्यू टू इनकम्प्लीट ऑक्टेट, क्या करेगा, श्योरली will accept electron. कितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, two electrons to complete the octet. अच्छा, प्रोडक्ट में क्या लिखोगे, तो पहले क्या है न्यूट्रल, और चार्ज स्केल में क्या बोला था, न्यूट्रल यदि इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा तो वो कैसा बन जाएगा, निगेटिवली चार्ज बन जाएगा। तो हम स्टार्टिंग से लेके लास्ट प्रोडक्ट तक पूरा रिएक्शन बोल पा रहे हैं। तो ये इंपॉर्टेंस है इन बेसिक इन्फॉर्मेशंस का कि हम सारी की सारी चीज़ें बोलना सीख जाएँगे, धीरे धीरे हमें लिखना भी आ जाएगा, ठीक है ना। हालाँकि आगे चल के इसको कार्बीन बोलेंगे, कार्बीन की रिएक्शंस में यही तो करना पड़ता है हमें। नेक्स्ट बॉक्स पे आते हैं। सबसे पहले मैं एक बॉन्ड में दो दो इलेक्ट्रॉन लिखूं, तो यहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन फोर ही आ रहे हैं, दोनों में लिख के देख सकते हो। इसका मतलब चार्ज तो इसमें नहीं रहेगा। ये अलग बात है कि इसको आगे चल के हम फ्री रेडिकल बोलेंगे, अभी मैं उस बात पे ध्यान नहीं दे रहा। अब ऑक्टेट में देखें तो थ्री तो पेयर है, बॉन्ड पेयर, हर बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, एक और लिखा हुआ है मतलब टोटल सेवन। इसका मतलब यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, इनकम्प्लीट ऑक्टेट मुझे लिखना पड़ेगा। तो ये स्टेबल है क्या अनस्टेबल, ये अनस्टेबल है। और क्या करेगा, श्योरली will accept electrons. कितने इलेक्ट्रॉन, तो बोल पा रहे हो one electron to complete the octet.
ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट स्ट्रक्चर पर आएँ तो यहाँ पर सबसे पहले कंफर्म कर लें कि पॉजिटिव चार्ज क्यों है, क्योंकि ठीक है यहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना आ रहा है, थ्री, एक कम आ रहा है इसलिए। तो यहाँ पर चार्ज है, यस, यहाँ पर चार्ज दिख रहा है मुझे पॉजिटिव चार्ज, उसका रीजन भी मालूम है कि क्यों है positive charge. Octet is incomplete, incomplete इसलिए नहीं लिखा कि पॉजिटिव चार्ज है, मैंने फॉर्मूला यूज किया है थ्री बॉन्ड पेयर मतलब three into two six, octet is incomplete. और ये क्या करेगा, श्योरली will accept electron, और कैसा बन जाएगा प्रोडक्ट में, प्लस यदि इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो न्यूट्रल हो जाता है, चार्ज स्केल में हमने सीखा था। तो यहाँ पर क्या लिखूं, अनस्टेबल लिखूं, अनस्टेबल। नेक्स्ट स्ट्रक्चर में आए तो मुझे नेगेटिव चार्ज दिख रहा है, इसलिए मैंने ये तो सबसे पहले लिख दिया। अब कंफर्म कर लेते हैं कि नेगेटिव चार्ज है क्यों। तो यहाँ पर ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए इतने, सब में लिख लेना आप, देखो टोटल फाइव आ रहे हैं। अब जरा ऑक्टेट के बारे में देखो, थ्री तो bond pair, three into two six plus two eight, मतलब यहाँ पर ऑक्टेट है कंप्लीट। तो बताओ ये स्टेबल है कि अनस्टेबल है? ऑक्टेट कंप्लीट दिख रहा है तो ये अनस्टेबल है। केवल ऑक्टेट नहीं देखना होता ना, मैं चार्ज भी तो देखना पड़ेगा। Due to negative charge structure is unstable. क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। इलेक्ट्रॉन डोनेट करने के बाद कैसा प्रोडक्ट बनाएगा, न्यूट्रल बनाएगा, क्योंकि चार्ज स्केल बोलता है कि जब नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो न्यूट्रल में कन्वर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट एटम पे चलते हैं। Next atom is nitrogen, standard values five. यहाँ पर देखें सबसे इंपॉर्टेंट बात, लोन पेयर कैसे पता करते हैं देखना। अब इस वाले बॉक्स में मुझे चार्ज नहीं दिख रहा, चार्ज नहीं दिख रहा तो कितना लोन पेयर रहेगा, तो याद नहीं करते, ऑन द स्पॉट ट्राई करते हैं। मैंने हर बॉन्ड में दो दो इलेक्ट्रॉन लिखे। अब दो इलेक्ट्रॉन लिखने के बाद ये नो चार्ज लिखा है, न्यूट्रल लिखा है, इसका मतलब बैलेंस इलेक्ट्रॉन स्टैंडर्ड के बराबर करो। इसका मतलब अभी तो थ्री हो रहे हैं, मतलब टू इलेक्ट्रॉन्स और लिखो तो मुझे अपने आप मालूम चल जाएगा कि यहाँ पर एक लोन पेयर है। टोटल इलेक्ट्रॉन देखेंगे तो यहाँ पर ऑक्टेट आएगा कंप्लीट। कैसे फॉर्मूला लगाओ, थ्री बॉन्ड पेयर मतलब थ्री इंटू टू सिक्स और दो ये लोन पेयर वाले मतलब एट हो गए। स्टेबल और अनस्टेबल, ये है स्टेबल। ठीक, नेक्स्ट बॉक्स पे आते हैं। कोई चार्ज दिख रहा है? नहीं, चार्ज तो नहीं दिख रहा। अब चार्ज नहीं दिख रहा तो लोन पेयर कितना है तो मुझे लिखना पड़ेगा। चार्ज नहीं है इसका मतलब स्टैंडर्ड के बराबर करो फाइव, अभी तो थ्री हुए हैं, दो और लिखो, एक लोन पेयर है। फिर ऑक्टेट के बारे में बोलो तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितना दिख रहा है, बॉन्ड पेयर के दो और चार ये दिख रहा है सिक्स, इसका मतलब यहाँ पे मुझे क्या लिखना पड़ेगा, मुझे लिखना पड़ेगा इनकम्प्लीट ऑक्टेट। इनकम्प्लीट ऑक्टेट, इसका मतलब स्टेबल हुआ अनस्टेबल हुआ, अनस्टेबल। क्या करेगा इनकम्प्लीट ऑक्टेट वाला, क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और कैसा बन जाएगा, न्यूट्रल यदि गेन करता है निगेटिवली चार्ज हो जाता है, आगे चल के इसको नाइट्रीन बोलना पड़ेगा मुझे। सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है ये वाला बॉक्स, जरा ध्यान से देखना। चार्ज दिख रहा है, यस पॉजिटिव चार्ज है।
चार्ज क्यों है? क्योंकि जब मैं इलेक्ट्रॉन्स लिखूंगा तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन देखो स्टैंडर्ड से एक कम आ रहा है, है ना, इसलिए पॉजिटिव चार्ज है। ऑक्टेट देखो जरा, टोटल बॉन्ड पेयर कितने, four into two equal to eight, इसका मतलब ऑक्टेट इज कंप्लीट। सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है ये। देखो प्लस चार्ज का मतलब ऑक्टेट इनकम्प्लीट नहीं होता, मतलब incomplete octet direct plus charge देखकर मत बोलना, क्योंकि देखो प्लस चार्ज के बाद भी कंप्लीट ऑक्टेट लिखा हुआ है, ठीक है। चार्ज का टोटल इलेक्ट्रॉन से कोई लेना देना नहीं होता, चार्ज का लेना देना है नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन से। तो ये स्टेबल है कि अनस्टेबल है, तो ये unstable, not due to octet, due to positive charge. तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, और ऐसे एक्सेप्ट करेगा कि न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक है ना। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना ये, ठीक है ना, कि प्लस चार्ज का मतलब इनकम्प्लीट ऑक्टेट डायरेक्ट मत बोल देना। नेक्स्ट पे चलें, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन, मुझे दिख रहा है यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, और यदि पॉजिटिव चार्ज है तो मैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिखूं, कितना आएगा, फाइव में से वन माइनस करो फोर आएगा, तो अभी तो टू ही दिख रहा है, तो मुझे ऐसा लिखना पड़ेगा वन लोन पेयर। अब यदि ऑक्टेट देखूंगा तो ऑक्टेट कितना, इनकम्प्लीट ऑक्टेट। आप बहुत ध्यान से देखो, दोनों साइड बाई साइड लिखे हुए हैं, ये वाला और ये वाला देखो। यहाँ पे नाइट्रोजन पे प्लस है तो कंप्लीट ऑक्टेट है, यहाँ पे नाइट्रोजन पे प्लस है तो इनकम्प्लीट ऑक्टेट। तो जरा अपने आप को आंसर करो कि नाइट्रोजन पे प्लस चार्ज दिखेगा तो क्या आंसर करोगे, ऑक्टेट इज कंप्लीट और इनकम्प्लीट? नेवर आंसर डायरेक्टली, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन पे प्लस में क्या बोलोगे, कंप्लीट बोलोगे तो ये गलत हो जाएगा, इनकम्प्लीट बोलोगे तो ये गलत हो जाएगा। हमें ऑन द स्पॉट ट्राई करना पड़ता है। है ये unstable, unstable due to both. क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा और कैसा हो जाएगा, प्लस यदि गेन करेगा, एक्सेप्ट करेगा तो न्यूट्रल हो जाता है। लास्ट में देखें यहाँ पर क्या है, नेगेटिव चार्ज। नेगेटिव चार्ज मतलब standard value plus one, okay. Standard valence electron ये दो नेगेटिव के यहाँ हो गए, अभी तो फोर ही हुए, मतलब फाइव प्लस वन सिक्स करने ऐसा आएगा। और ऑक्टेट देखोगे तो ऑक्टेट कैसा आएगा, कंप्लीट। फॉर्मूला लगाओ, और स्टेबल और unstable, unstable, unstable due to negative charge. क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। डोनेट करने के बाद प्रोडक्ट में कैसा बनेगा, न्यूट्रल, क्योंकि नेगेटिव चार्ज यदि इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा न्यूट्रल हो जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, next is oxygen. Standard value कितना है, सिक्स, ध्यान से। अब यहाँ पे फर्स्ट बॉक्स में देखो चार्ज नहीं दिख रहा, ओके, तो स्टैंडर्ड वैल्यू के बराबर लिखो टू थ्री फोर फाइव सिक्स, मतलब टू लोन पेयर है। और ऑक्टेट, ऑक्टेट इज कंप्लीट। अब ऑक्टेट कंप्लीट में डायरेक्ट देखकर नहीं बोल रहा हूँ, मैं फॉर्मूला यूज करके बोल रहा हूँ, स्टेबल और अनस्टेबल, स्टेबल। नेक्स्ट में देखो यहाँ पर, यहाँ पर देखोगे तो चार्ज नहीं दिख रहा, ओके। अब चार्ज नहीं है तो पहले इलेक्ट्रॉन पता करो, डायरेक्ट ऑक्टेट ट्राई करेंगे तो हमें इलेक्ट्रॉन तो लिखे हुए नहीं दिख रहा ना, कैसे पता करेंगे। नो चार्ज का मतलब स्टैंडर्ड के बराबर, ये टू हुआ, कितना लिखना सिक्स, तो थ्री फोर फाइव सिक्स लिखा मैंने। अब स्टैंडर्ड के बराबर हुआ, न्यूट्रल का मतलब ये। और ऑक्टेट देखोगे तो क्या है, इनकम्प्लीट ऑक्टेट। तो स्टेबल और unstable, unstable due to incomplete octet. क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। कितना? One to complete the octet. ठीक है ना। नेक्स्ट वाले पे आओ, यहाँ पे क्या दिख रहा है? पॉजिटिव चार्ज। तो क्या पॉजिटिव चार्ज में डायरेक्ट बोल दूँ ऑक्टेट के बारे में? नहीं, मैंने मना किया है कि पॉजिटिव चार्ज देख के डायरेक्ट ऑक्टेट पे कमेंट नहीं करना। प्लस चार्ज का मतलब स्टैंडर्ड से एक कम, मतलब सिक्स माइनस वन फाइव होना चाहिए, थ्री मतलब एक लोन पेयर और लिखो यहाँ, अब हुआ फाइव। अब ऑक्टेट देखोगे तो यहाँ पे क्या आ रहा है? कंप्लीट है, कंप्लीट ऑक्टेट आया यहाँ पे। स्टेबल और unstable, unstable due to charge. क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, न्यूट्रल हो जाएगा। बाकी के स्ट्रक्चर में मैंने लोन पेयर नहीं लिखा, सिमिलर ऑब्जर्वेशन आप लिखना है यहाँ पे। नेक्स्ट बॉक्स में आओ, नेक्स्ट बॉक्स में यहाँ पे क्या दिख रहा है मुझे? पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है, यस। अब पॉजिटिव चार्ज का मतलब इलेक्ट्रॉन लिखो five, one two three four five. अब देखो ऑक्टेट के बारे में, तो ऑक्टेट इज इनकम्प्लीट। तो क्या इस बात पे तुम्हारा ध्यान जा रहा है कि ऑक्सीजन पे इधर प्लस लिखा था तो कंप्लीट ऑक्टेट लिखा, जबकि यहाँ प्लस लिखा है तो इनकम्प्लीट ऑक्टेट लिखा है। तो ध्यान जाना चाहिए इस बात पे। स्टेबल और unstable, unstable due to both. क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और न्यूट्रल हो जाएगा। यहाँ पे क्या दिख रहा है? नेगेटिव चार्ज। नेगेटिव चार्ज मतलब सिक्स प्लस वन सेवन लिखो, one two three four five six seven. Octet is complete, octet is complete octet. Negative में भले डायरेक्ट बोलना सीख जाओ कि ऑक्टेट कंप्लीट है, है तो अनस्टेबल ड्यू टू चार्ज। क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और कैसा हो जाएगा? न्यूट्रल हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव जब इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है तो न्यूट्रल हो जाता है। लास्ट इंपॉर्टेंट आइटम हमारे सिलेबस का हेलोजन, स्टैंडर्ड वैल्यू कितना? सेवन। अब फर्स्ट वाले बॉक्स पे आओ, यहाँ पे चार्ज नहीं दिख रहा है, मतलब टोटल सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिखो, one two three four five six seven. अब ऑक्टेट देखोगे तो ऑक्टेट आएगा कंप्लीट। देखो टोटल इलेक्ट्रॉन और वैलेंस इलेक्ट्रॉन में डिफरेंस है, नज़दीक वाले वैलेंस इलेक्ट्रॉन और टोटल देखना होता है, नज़दीक और दूर मिला के देखते हैं तो कंप्लीट ऑक्टेट हुआ ये। स्टेबल और अनस्टेबल, स्टेबल। नेक्स्ट बॉक्स में आए तो मुझे चूंकि यहाँ पे चार्ज नहीं दिख रहा है इसलिए इलेक्ट्रॉन सेवन लिखने पड़ेंगे, तो यहाँ पे थ्री लोन पे मैंने लिख दिया। फिर ऑक्टेट देखूंगा तो ऑक्टेट मुझे दिख रहा है, काउंट करो सेवन आ रहे हैं, इनकम्प्लीट ऑक्टेट। और स्टेबल और अनस्टेबल, अनस्टेबल। यहाँ पर आओ, पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है, पॉजिटिव चार्ज का मतलब स्टैंडर्ड वैल्यू से एक कम लिखो, सेवन माइनस वन कितना हुआ? सिक्स, तो सिक्स इलेक्ट्रॉन मैंने ऐसा लिखा। ऑक्टेट इज इनकम्प्लीट, काउंट करो सिक्स आ रहा है टोटल, इनकम्प्लीट ऑक्टेट। स्टेबल और अनस्टेबल, अनस्टेबल। अपने आप को ये क्वेश्चन करना, अनस्टेबल ड्यू टू बोथ, क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, प्रोडक्ट में क्या बनेगा? प्लस जब एक्सेप्ट करता है तो न्यूट्रल हो जाता है। यहाँ पे देखें, यहाँ पे क्या दिख रहा है? पॉजिटिव चार्ज, और पॉजिटिव चार्ज का मतलब स्टैंडर्ड से एक कम लिखना, तो सिक्स लिखना है, तो कितना हुआ, टू हुआ, थ्री, फोर हुआ, और लिखना है, यस, अब हुआ कंप्लीट। तो ऑक्टेट क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो इस बार ऑक्टेट इज कंप्लीट। तो प्लस चार्ज में आपने कंप्लीट ऑक्टेट भी देखा है और इनकम्प्लीट ऑक्टेट भी देख लिया है। ये unstable due to positive charge, electron gain करेगा, न्यूट्रल हो जाएगा। लास्ट में देखो यहाँ पर दिख रहा है मुझे नेगेटिव चार्ज, और नेगेटिव चार्ज का मतलब स्टैंडर्ड से एक ज़्यादा लिखो, कितना है स्टैंडर्ड सेवन, तो मुझे कितना लिखना पड़ेगा एट, एट लिखा मैंने। Octet is complete, complete octet, ठीक। और ये स्टेबल और unstable, unstable due to negative charge क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। इलेक्ट्रॉन डोनेट करने के बाद कैसा बन जाएगा, न्यूट्रल बन जाएगा, क्योंकि चार्ज स्केल बोलता है कि नेगेटिव चार्ज जब भी इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा वो न्यूट्रल हो जाता है। तो क्या आपका ध्यान जा रहा है कि हमने अभी जीओसी स्टार्ट भी नहीं किया, लेकिन मैं पूरे सिलेबस की रिएक्शंस स्ट्रक्चर के बेसिस पे बोल पा रहा हूँ। हमें स्ट्रक्चर पहचान में आना चाहिए कि स्ट्रक्चर में क्या लिखा है, इसका मीनिंग क्या है, ये इलेक्ट्रॉन रिच है या डेफिशिएंट, ये मैकेनिज्म में क्या करता है, और यदि वैसा करेगा तो प्रोडक्ट में किस तरीके से लिखा जाता है। ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ऐसा वीडियो है जो हमें बार बार देखना चाहिए क्योंकि हमें कंसेप्चुअली स्ट्रांग रखता है। ठीक है ना। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे की बात करेंगे। Thank you.